नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जिन भी बीए के छात्रों का एग्जाम 2022 में होने वाला है, यानी आने वाले दिनों में, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण यानी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, या फिर आप कह सकते हैं कि पूरा का पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो अगर वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूं कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे जब आपका क्वेश्चन पेपर आपके सामने होगा, गारंटी के साथ कह रहा हूँ। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो देखेंगे, आप लोगों को खुद ही समझ में आ गया मैं किस मॉडल क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ, कौन कौन से मॉडल क्वेश्चन पेपर, ठीक है, और कौन कौन से क्वेश्चन है, आप लोग खुद ही समझ जाएंगे भी। पहला क्वेश्चन है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने नई शिक्षा नीति पे आधारित, जो नई शिक्षा नीति पे आधारित आप सभी को मालूम है कि क्वेश्चन आएंगे सारे सब्जेक्टिव बेस पे। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटियों में कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं, लेकिन लगभग लगभग सब्जेक्टिव बेस का एग्जाम होने वाला है। तो अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, तीनों फॉर्मेट के क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में रखे हैं, तो ध्यान से समझेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र क्या है। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये उठता है सोशोलॉजी का, यानी समाजशास्त्र का जो सब्जेक्ट है कि समाजशास्त्र है क्या। चलिए इसके बारे में जानते हैं, डीपली हम समझेंगे और आप लोग को इस क्वेश्चन का आंसर समझने के बाद आप लोगों को कहीं और दूसरा आंसर समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लिखा है कि समाजशास्त्र समाज का ही एक विज्ञान है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र समाज का ही एक विज्ञान है या एक नवीन सामाजिक विज्ञान है। इस विज्ञान के द्वारा मानव समाज या सामाजिक जीवन का वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन किया जाता है। शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से यदि देखा जाए तो समाजशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना बना दिखाई देता है, जो कि निम्नवत है आप सभी के सामने। किन शब्दों से बनता है? लिखा है कि समाज यानी कि सोसाइटी प्लस शास्त्र यानी कि साइंस बराबर समाजशास्त्र यानी कि सोशियोलॉजी, ठीक है। जो समाजशास्त्र है जिसको इंग्लिश में सोशियोलॉजी बोलते हैं, ये जो है वो सोसाइटी प्लस साइंस या फिर आप कह सकते हैं समाज प्लस शास्त्र मिलकर समाजशास्त्र बना है, यानी कि सोशियोलॉजी। और लिखा है कि समाजशास्त्र अंग्रेजी भाषा के सोशियोलॉजी शब्द का हिंदी रूपांतर है। ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र अंग्रेजी भाषा के सोशियोलॉजी शब्द का हिंदी रूपांतर है। सोशियोलॉजी शब्द दो भागों के योग से बना है, जिसमें पहला शब्द, ध्यान दीजिएगा, पहला शब्द सोशियस लैटिन शब्द से और दूसरा शब्द लोगस ग्रीक भाषा से लिया गया है, ठीक है। सोशियस का अर्थ है समाज तथा लोगस का अर्थ है शास्त्र। इस प्रकार शाब्दिक अर्थ में समाजशास्त्र का अर्थ मानव समाज के सामाजिक संबंधों के व्यवस्थित एवं क्रमबद्ध ढंग से अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ठीक है। आई होप आप लोगों को पूरी तरह समझ में आ गया होगा कि समाजशास्त्र क्या है, समाजशास्त्र का अर्थ क्या है और ये कैसे समाजशास्त्र बना, किन किन शब्दों से, ठीक है। पहला तो आप लोगों को मेन पॉइंट रख लेना है कि समाजशास्त्र समाज का एक, ठीक है, एक ही एक विज्ञान है, ठीक है। समाजशास्त्र का ही एक विज्ञान है, एक नवीन सामाजिक विज्ञान है, यानी कि न्यूनतम, ठीक है, जो विज्ञान के द्वारा मानव समाज या सामाजिक जीवन वैज्ञानिक पद्धति के अध्ययन किया किया जाता है या उसके अनुसार, ठीक है, वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार समाज का जो है समाजशास्त्र जो वर्ड है वो एक समाज से जुड़ा हुआ है, ठीक है, जिसका शाब्दिक अर्थ देखा जाए, यानी कि शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से दिया देखा जाए तो ये दो शब्दों से मिलकर बना, जो कि मैंने आप लोगों को भी बताया है। तो ऐसे ऐसे इसकी परिभाषा आप लोग को एग्जाम में लिख देना है, पूरे नंबर मिल जाएंगे। समाजशास्त्र से जुड़ा क्या है या इसका अर्थ समझाइए, इससे संबंधित क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखिएगा। लिखा है कि समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए, परिभाषा दीजिए, ठीक है। तो आप लोग को लिखना है आंसर में, मैं आपको बता रहा हूँ, लिखा है कि मैक्स वेबर के शब्दों में, यानी कि एक आप लोग कह सकते हैं एक समाजशास्त्री हैं मैका वेबर, ध्यान दीजिएगा मैक्स वेबर जो कि एक समाजशास्त्री हैं, तो इनके अनुसार लिखा है कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रिया का उद्देश्यपूर्ण यानी कि व्याख्यात्मक बोध कराने का प्रयास करता है, ताकि सामाजिक क्रिया की गतिविधि और परिणामों के कारण सहित व्याख्या की जा सके। तो मैक्स वेबर के शब्दों के अनुसार समाज शास्त्र का विज्ञान, ठीक है, समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रिया क्रिया का उद्देश्यपूर्ण व्याख्यात्मक बोध करने का प्रयास करता है ताकि सामाजिक क्रिया की गतिविधि और परिणामों के कारण सहित व्याख्या किया जा सके, ठीक है। और वहीं दूसरे समाजशास्त्री के अनुसार इसकी परिभाषा क्या दी गई, पढ़ते हैं। लिखा है कि मैकाइवर एवं पेज के अनुसार समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, संबंधों के इस जाल को हम समाज कहते हैं। तो ये रही समाजशास्त्र की परिभाषा अलग-अलग समाजशास्त्री वैज्ञानिक का आप लोग कह सकते हैं समाजशास्त्री के अनुसार। आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो दोनों जो समाजशास्त्री इनके अनुसार पॉइंट वाइज करके आप लोग लीजिएगा, इनके अनुसार समाज की परिभाषा ये दिया है और मैकाइवर यानी कि नेक्स्ट जो समाजशास्त्री इनके अनुसार इनकी परिभाषा समाजशास्त्र की ये दी गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आना ही आना, ये कंफर्म रख लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैज्ञानिक पद्धति की प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या ये होना चाहिए, ठीक है, हालांकि वो भी हलंत लग गया है तो यानी कि वो आधा ही बन गया है, ठीक है। तो वैज्ञानिक पद्धति की प्रमुख विशेषताएं जो है वो निम्नलिखित या निम्नवत हैं। जो पहली है वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता वो है अवलोकन। ध्यान दीजिएगा, पहली है अवलोकन। नेक्स्ट है सत्यापन तथा वर्गीकरण। नेक्स्ट है सामान्यीकरण और नेक्स्ट है यानी चार नंबर भविष्यवाणी। पाँच नंबर है वैज्ञानिक प्रवृत्ति। छः नंबर है तटस्थता वैषयिकता। सात नंबर है धैर्य। आठ नंबर है सख्त मेहनत या कठिन परिश्रम, ठीक है, सख्त मेहनत या कठिन परिश्रम। नेक्स्ट है यानी कि नौ नंबर है जिज्ञासा की प्रवृत्ति। नेक्स्ट यानी दस नंबर है रचनात्मक विचार शक्ति। तो यह रही वैज्ञानिक पद्धति की प्रमुख विशेषताएं जो कि आपको याद रखना है। छोटा सा आंसर है, आप लोग आई होप समझ गए होंगे और याद भी रख लेंगे, थोड़ा ज़्यादा हार्ड नहीं है, आसानी से आपको समझ में आएगा। एक दो बार तीन बार वीडियो को कम से कम दोबारा फिर से देख लीजिएगा, तभी सारे क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आएंगे। ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र का अध्ययन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र बताइए। चलिए इसके बारे में थोड़ा समझते हैं, आप लोग अभी समझ जाएंगे समाजशास्त्र का जो अध्ययन का क्षेत्र उसके बारे में आसानी से। लिखा है कि समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के विषयों में या फिर विषय में विज्ञानों के मतों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। पहला है, ठीक है, स्वरूपात्मक यथा, ठीक है, यथा रूपेण विशेषात्मक संप्रदाय। दूसरा है समन्वयात्मक, ठीक है, समन्वयात्मक संप्रदाय। तो पहले हम देखेंगे स्वरूपात्मक, ठीक है, यथारूपेण विशेषात्मक संप्रदाय। तो इसमें लिखा है कि इस संप्रदाय के अनुसार समाजशास्त्र एक विशेष विज्ञान है। इसका संबंध अन्य विज्ञानों जैसे भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र तथा अर्थशास्त्र से भी इसका संबंध है। जब तक कोई विज्ञान अपने क्षेत्र में विशेष स्थान नहीं बना लेता तब तक वह विज्ञान पूर्ण नहीं, ठीक है, नहीं बन पाता या फिर होता है। अपनी भाषा में आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो जो स्वरूपात्मक यथारूपेण विशेषता संप्रदाय में बताया गया है वो है जब जब तक कोई विज्ञान अपने क्षेत्र में विशेष स्थान नहीं बना लेता तब तक वह विज्ञान पूर्ण नहीं माना जाता या फिर बन पाता, ठीक है। तो यह रहा पहला। दूसरा है समन्वयात्मक, ठीक है, संप्रदाय। लिखा है समन्वयात्मक संप्रदाय के अनुसार समाजशास्त्र एक समान विज्ञान है तथा यह अन्य विशिष्ट सामाजिक विज्ञान का समन्वय मात्र है। ध्यान दीजिएगा, समन्वय मात्र है। समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के अंतर्गत समाज के सामाजिक संबंधों का सामान्य अध्ययन होना चाहिए। स्पष्ट है कि इस संप्रदाय के विद्वानों का मत है कि समाजशास्त्र का क्षेत्र अत्यधिक विशाल एवं विस्तृत है, या फिर और जो समाजशास्त्र का जो क्षेत्र है वो अत्यधिक विशाल एवं विस्तृत है, ये समन्वयात्मक संप्रदाय में बताया गया है। तो समाजशास्त्र के जो क्षेत्र है, अध्ययन के क्षेत्र, उसमें दो इनकी प्रमुख जो भागों में बांटा गया है। दोनों के जो जो दोनों के अंतर्गत जो भी इनकी परिभाषा या आप कह सकते हैं कि इनके अंतर्गत जो भी आ रहा है वो इनके क्षेत्र में, यानी कि अध्ययन के क्षेत्र में, इसके बारे में इसका क्या मतलब है, ये दोनों पॉइंट में आपको बताए गए हैं। आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, बाद में भी एक दो बार पढ़ लीजिएगा जिससे आप लोगों को पूरी तरह समझ में आ जाए। ठीक है, चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति के बारे में आप क्या जानते हैं? तो समाजशास्त्र की जो उत्पत्ति हुई उसके बारे में क्या जानते हैं, ये क्वेश्चन भी टॉप लेवल का है। चलिए देखते हैं इसके बारे में। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूरा क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे, हम आपको समझाने का प्रयास भी करेंगे। लिखा है कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति, ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र की उत्पत्ति का श्रेय फ्रांस के दार्शनिक अगस्त काम्टे को जाता है, जिन्होंने सर्वप्रथम अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में सर्वप्रथम, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सोशियोलॉजी शब्द का प्रयोग किया। अतः काम्टे को समाजशास्त्र का पिता यानी फादर ऑफ सोशियोलॉजी कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का पिता यानी कि फादर ऑफ सोशियोलॉजी कहा जाता है। समाजशास्त्र के विकास की प्रथम अवस्था यूरोप से शुरू हुई। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बहुविकल्पीय या अलग उत्तरी क्वेश्चन में आ जाए कि समाजशास्त्र का विकास सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ, तो आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उसमें भारत, यूरोप और अन्य अन्य स्थान। तो आपको सिलेक्ट करना है यूरोप से हुई है। और जो अगस्त काम्टे हैं ये फादर ऑफ सोशियोलॉजी हैं, यानी कि समाजशास्त्र के पिता हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, मोस्ट इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं तो कि आप अच्छे समझेंगे ये जो परिभाषा है, तो आपको डाउट जरा सा भी नहीं होगा, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे तब। ठीक है, लिखा है कि समाजशास्त्र के विकास की प्रथम अवस्था यूरोप से हुई है। और लिखा है कि सामाजिक जीवन के बारे में ध्यान दीजिएगा, सामाजिक जीवन के बारे में व्यवस्थित ढंग से सोचने का प्रयास यूरोप के यूनानी दार्शनिक प्लेटो तथा उनके शिष्य अरस्तु को जाता है। अगस्त काम्टे ने समाज में समाज से संबंधित अध्ययन को सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी यानी कि सोशियोलॉजी फिजिक्स के नाम से पुकारा। समाजशास्त्र के हर्बर्ट स्पेंसर 1820 से 1903 तक मैक्स वेबर का नाम विशेष रूप से प्रसिद्ध है। मानव एक सामाजिक प्राणी है, इसलिए प्रारंभ से समाज के विषय में चिंतन करता रहा। भारत में वेदों, साहित्यों, स्मृतियों में मानव तथा समाज का उल्लेख किया गया है। विष्णुगुप्त ने अर्थशास्त्र में समाजशास्त्र पर लिखा। समाजशास्त्र का जन्म 1838 में फ्रांसीसी चिंतक अगस्त काम्टे से माना जाता है। उन ध्यान दीजिएगा, आप लोग ये रट लीजिएगा, अठारह सौ अड़तीस से फ्रांसीसी चिंतक अगस्त काम्टे से माना जाता है ये, ओके, समाजशास्त्र का जन्म। और लिखा है कि उन परिस्थितियों का उल्लेख जब समाजशास्त्र का विज्ञान के रूप में जन्म हुआ, तत्कालीन यूरोप का बौद्धिक परिप्रेक्ष्य महत्वपूर्ण है। यानी कि उन परिस्थितियों में उसका उल्लेख जब हुआ समाजशास्त्र का, तो उस रूप में जन्म हुआ। तत्कालीन यूरोप बौद्धिक परिप्रेक्ष्य महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये याद रखिएगा कि इनका जन्म जो है वो अठारह सौ अड़तीस से फ्रांसीसी चिंतक अगस्त काम्टे से माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लीजिएगा, जनरली भी आपको वैसे भी जानना है तो आप लोग के लिए बहुत ही बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु बताइए। ये सारे क्वेश्चन और आंसर जो मैं बता रहा हूँ ये शायद कोई ही आपको बताए, ठीक है। लिखा है कि उत्तर, लिखा है उत्तर में, ठीक है, गिन्सबर्ग ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु के विषय में अपना मत व्यक्त किया जो निम्नलिखित है। तो ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र की विषय वस्तु बताइए, तो विषय वस्तु बताने पर गिन्सबर्ग जो है समाजशास्त्री, इन्होंने समाज की विषय वस्तु के विषय में अपना मत क्या व्यक्त किया, चलिए देखते हैं। पहला मत है इनका सामाजिक रचनाकार या आकारिकी, ठीक है, आकारिकी। तो इसमें क्या लिखा हम समझते हैं, लिखा इस वर्ग में उन वस्तुओं का अध्ययन किया जाता है जिनके व्यवहार नियंत्रित होते हैं, जैसे समूह, समुदाय, समितियाँ आदि। यानी कि सामाजिक रचनाकार या आकारिकी इस वर्ग में उन वस्तुओं का अध्ययन किया जाता है जिनके व्यवहार नियंत्रित होते हैं, जैसे आप लोगों को समूह, समुदाय, समितियाँ, याद रखिएगा। नेक्स्ट है सामाजिक नियंत्रण। इसके अंतर्गत उन वस्तुओं का अध्ययन किया जाता है जिनमें मानव व्यवहार नियंत्रित होते हैं, जैसे कानून, धर्म, नीति, संघर्ष, याद रखिएगा सामाजिक नियंत्रण में, ठीक है, जिसमें मानव का व्यवहार नियंत्रित होता है। तो उनके एग्जाम्पल यहाँ पर हैं, यानी कि उदाहरण के रूप में कानून, धर्म, नीति तथा संघर्ष। ओके, नेक्स्ट है सामाजिक प्रक्रिया। इसमें उन प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है जो विभिन्न वर्गों से प्रचलित रहती हैं, जैसे अंतक्रियाएं, संबंध, सहयोग तथा संघर्ष इत्यादि। ये हैं इसके एग्जाम्पल या आप कह सकते हैं उदाहरण सामाजिक प्रक्रियाओं के, ठीक है। अगला है कि सामाजिक बेधकी, ठीक है, व्याधिकी। इसमें क्या आता है, लिखा इसके अंतर्गत सामाजिक विघटन, अपराध, निर्धनता, बेकारी, आत्महत्या आदि व्याधियाँ का अध्ययन किया जाता है। तो ये रहा समाजशास्त्र की विषय वस्तु के बारे में थोड़ा, इसके बारे में एक्सप्लेनेशन, ठीक है, यानी कि इसके बारे में थोड़ा संक्षिप्त परिचय या परिभाषा आप अपनी भाषा में जो समझ लीजिए, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा, ज़्यादा आप लोग डिटेल में नहीं है, आप लोग मेन मेन पॉइंट जैसे याद कर लेंगे, सामाजिक रचना या, ठीक है, सामाजिक रचनाकार या आखिरी की, दूसरा सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक प्रक्रिया, सामाजिक व्याधिकी। तो इसके अंतर्गत आप लोग थोड़ा ध्यान देंगे तो आसानी से लिख भी लेंगे थोड़ा दो चार लाइन में, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को और, यानी जितने भी अभी मैंने क्वेश्चन बताए ये सारे अति लघुत्तरीय बेस के थे। अब आप लोगों के एग्जाम में नेक्स्ट जो होगा, यानी कि जो नेक्स्ट जो पैराग्राफ होगा या फिर नेक्स्ट जो सेशन होगा, ठीक है, पहला सेशन अति लघुत्तरीय का होगा, ठीक है, दूसरा होगा लघुत्तरीय का सेशन, ए बी सी ऐसे भी कुछ हो सकता है सेशन में डिवाइड हो या वहाँ के बेस पे जैसे भी हो।
तो लघु उत्तरीय में कैसे प्रश्न आएंगे ये ध्यान रखिए। पहला है, समाजशास्त्र में मानविकी अभिमुखन पर टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों समाजशास्त्र से मानविकी अभिमुखन पर टिप्पणी लिखना है, ये क्वेश्चन लघु उत्तरीय बेस का है, इसलिए इसको आप लोगों को कम से कम दो से ढाई तीन पेज में ज़रूर लिखना है, जिससे तभी आप लोगों को पूरे का पूरे नंबर मिलेंगे। दो से ढाई पेज में कम से कम लिखना है, ठीक है, तभी मिलेंगे पूरे अंक। ओके, और मैं आपको ये भी बता दूं कि इन सारे क्वेश्चनों का आंसर जो मैं बता रहा हूं, अब अब जो आगे आगे क्वेश्चन आ रहे हैं, इन सारे के क्वेश्चन के आंसर मैंने नहीं लिखे, क्योंकि बहुत ही लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर हैं। आपको अगर हम बताएंगे समझाएंगे तो आप भी बोर होंगे और साथ साथ में टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा। तो इसलिए क्वेश्चन मैंने टॉप लेवल के फिल्टर कर लिए हैं। इन क्वेश्चन को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा और बाद में अपने क्वेश्चन बैंक जो भी आपके पास बुक है या इंटरनेट पे सर्च कर लीजिएगा और आंसर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन जो टॉप लेवल के मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लघुत्तरीय का कि समाजशास्त्र तथा मनोविज्ञान में संबंध को स्पष्ट कीजिए, यानी समाज तथा मनोविज्ञान में जो संबंध है उसके बारे में आप लोगों को लिखना है और स्पष्ट करना है, ठीक है। इसी में नेक्स्ट है लघुत्तरीय क्वेश्चन में कि समाजशास्त्र के अद्भाव आविर्भाव की पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालिए। तो समाजशास्त्र के अद्भाव और आविर्भाव की पृष्ठभूमि पर आप लोगों को लिखना है। और अगला जो सेशन है वो दीर्घ उत्तरीय का है। दीर्घ उत्तरीय में आप लोगों को क्वेश्चन इस प्रकार आएंगे, जैसे कि समाजशास्त्र की प्रकृति को स्पष्ट करते हुए सिद्ध कीजिए कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है। ध्यान दीजिएगा, समाजशास्त्र की प्रकृति को स्पष्ट करते हुए सिद्ध कीजिए कि समाजशास्त्र एक विज्ञान है, इसके बारे में लिखना है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को गूगल या आपकी बुक में मिल जाएंगे, ठीक है, पढ़ लीजिएगा आंसर। लिखा है भारतवर्ष के शैक्षणिक संस्थाओं में समाजशास्त्र के विकास पर प्रकाश डालिए। ये भी आप लोगों ने थोड़ा ऊपर क्वेश्चन पढ़ा है शिक्षा के बारे में, तो उसी से रिलेटेड है, थोड़ा और ऐड करके लिख देंगे आंसर, तो आप लोगों को पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र से आपका क्या आशय है, परिभाषित करते हुए इस तथ्य की विवेचना कीजिए। समाजशास्त्र से आप क्या समझते हैं, इसको परिभाषा दीजिए, वही जो मैंने आप लोगों को बताया उसके बारे में विवेचना करिए, ठीक है। नेक्स्ट है समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य को परिभाषित करते हुए विभिन्न सामाजिक विज्ञानों से संबंधों को स्पष्ट कीजिए। तो जो समाजशास्त्र के परिप्रेक्ष्य हैं उसको परिभाषित करिए, उसकी परिभाषा दीजिए तथा उसके विभिन्न जो सामाजिक विज्ञान हैं, ठीक है, उनके संबंधों के बारे में आप लोगों को लिखना है। तो ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर था, आप लोग समझ लीजिए। ये पूरे जो पूरे मैंने बताए हैं, जो क्वेश्चन का पैटर्न था वो जैसे आपके एग्जाम में आने वाला वही मैंने सेम आप लोगों को बताया है। ये सारे क्वेश्चन जो आप लोगों को मैंने बताए हैं आज की इस वीडियो में, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, आप गारंटी के साथ मैं कहूँगा अगर सारे आंसर और क्वेश्चन आपको समझ में जाते हैं तो आपको इस वीडियो से सारे क्वेश्चन आंसर समझ के जाते हैं तो कम से कम आपके 20 से 25 नंबर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ये आप लोग जब एग्जाम देकर आएगा तब बताइएगा, ठीक है। तो इसको तीन से चार पाँच बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, रट लीजिएगा, बीस पच्चीस नंबर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, और कौन सा सब्जेक्ट का मॉडल पेपर इसी तरह का चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है।